हेलो फ्रेंज वेलकम बेग टू मैं चैनल फ्रेंज आज हम आपको बताएंगे कठल खाने के फाइदे फ्रेंज कठल खाने के लाजवाब फाइदे हैं इसकी सबजी और फल होने पर भी कोई माद भेव नहीं इसका सेवन बड़ा गुड़कारी माना जाता है वहीं इसको कुछ लोग देखना तक पसंद नहीं करते कहीं इसे तंत्र मंत्र के लिए उपयोग में लिया जाता है तो कहीं इसका नाम भी नहीं लेते माना जाता है कि इसको खाना जादातर लोग पसंद नहीं करते इसके गुड़कारी लाब जानकर आप इसे आजमाए बिना नहीं रह सकते सबजी अचार और पकोड़े के अलावा इसे तल कर भी खाया जाता है आईए जानते हैं इसके फाइदे कठल के अंदर कई पोश्टिक तत्रे पाई जाते हैं जैसे विटामिन E से थाइमिन, पोटिशियम, कैल्शियम, आईरेन, जिक आदी इसमें खुब सारा फाइबर पाया जाता है इसमें बिल्कुल भी कैलरी नहीं होती पके हुए कठल के नपलप को अच्छी तरह से मेश करके पानी में उबाला जाए और इस मीशड को ठंडा करके एक गिलास पीने से ताज़ी आती है ये दिल के रोगयों के लिए भी बहुत जादा उपयोगी माना जाता है कठल में पोटिशियम पाये जाता है जो दिल की हर समस्या को दूर करता है क्योंकि ये ब्लेड प्रेशर को कंट्रोल कर देता है इस रेशिदार फल में काफी आईरेन पाये जाता है फ्रेंस अगर आपको कठल की जड़ मिल जाये तो इसकी जड़ को पानी के साथ उबाल कर बचा हुआ पानी चान कर लेने से आस्थमा बीमारी खतम हो जाती है कब्स की समस्या को दूर करने में भी इसका लाजवाब फाइदा है फ्रेंस अगर आप कठल अपने भोजन में शामिल करेंगे तो फ्रेंस आप अपनी आँखों की भी रोशनी को बरकरार रख सकते हैं 40 या 45 या आयू में आप जब पहुँशते हैं तो आपके आँखों की रोशनी कम होने लगती है आपको धुना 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 दीखने लगता है जिसके वज़े से आप छश्मा लगाना स्टर्ट कर देते हैं तो फ्रेंस अगर आपकी आँखों का तोर भी कम है आपकी आँखों की रोशनी कम हो रही है तो कठल को जादा से जादा अपनी भोजन में इस्तिमाल करिए अपने भोजन में आप इसको शामिल करेंगे तो आप अपनी आँखों की रोशनी में बरकरा रखेंगे फ्रेंस कठल हमारी सहत के लिए हमारी आंकों के लिए हर चीज़ के लिए फायदे मन्द होता है फ्रेंस हमने आज आपके साथ कठल के बहुत सारे फायदे शेयर किये हैं कठल को अपने भोजन में शामिल करें और अपनी आने वाली बीमारियों को भी भगाईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नेक्स वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं फ्रेंज